आज हम बनाएंगे धनिया का पकोड़ा। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। हेलो दोस्तों, आपका RINKI KITCHEN में स्वागत है। धनिया पकोड़ा बनाने के लिए हमने धनिया को साफ करके ले लिया है और इसके जरे काट कर फेंक देंगे। देख सकते हो दोस्तों, कितना सारा hara dhaniya की पत्तियाँ दिख रही हैं और इसको बारीक इस तरह से हम काट लेंगे। इस तरह से इसे हम बारीक काट लेंगे और एक बाउल लेंगे और उसमें हम पानी डाल लेंगे। ये सारी पत्तियाँ हम इसमें डाल लेंगे और अच्छे से इसको हम धुलकर साफ कर लेंगे। इसे एक बार पानी डालकर हमने पानी निकाल लिया है और दूसरा पानी हम डालकर इसको इस तरह से छान लेंगे। और अब हम ले लेंगे एक कटोरी बेसन, चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दो लंबे लंबे कटे हुए प्याज और धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और कुटी हुई लाल मिर्च और नमक स्वाद अनुसार डालकर और पानी डाल लेंगे और इसको हम इस तरह से मिला लेंगे। इसे हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिला लिया है और इस तरह से अब ये पकौड़ी बनाएंगे। हमने तेल पहले से ही गरम कर रखा था और इसमें हम इस तरह से पकौड़े लेकर काट काट कर डाल देंगे और जब एक तरफ हो जाएगा तो इसे हम पलट लेंगे। इस तरह से इसको हम पलट लिया है और दूसरी तरफ भी हमने इस तरह से इसको पलट लिया है। अच्छे से हमने उलट पलट कर इसको इस तरह से चलाकर पका लिया है। हमारे धनिया pakode बन गए हैं, इसको हम निकाल लेंगे। और अब इसको हम एक प्लेट में डाल लेंगे और दही के साथ इसे सर्व करेंगे। आप हरी चटनी या लाल चटनी किसी के साथ सर्व कर सकते हैं।